आप देखकर हैरान होंगे, थंबनेल में अंडा और यहाँ पर चिकन दिखाया जा रहा है। तो चलिए बताते हैं आखिर हुआ क्या है, किचन में चलकर देखते हैं। तो हमने आधा किलो ये चिकन लेकर अच्छी तरह से साफ़ करके रख लिया है। हमारे पास ये हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, प्याज और एक टमाटर है। इसे रफली चॉप करके हमें इसका पेस्ट बना लेने हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट करके सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते रहें। तो देखिए इसका पेस्ट बना लिया है। अब हम चूल्हे पर कढ़ाई रखेंगे और इसमें तीन टेबल स्पून के करीब तेल डालेंगे और इसे हम गर्म करेंगे। गर्म होते ही इसमें जीरा और तेज़पत्ता डाल के चटका लेंगे। जीरे के चटकते ही हम इसमें देगी लाल मिर्च डालेंगे और साथ में तुरंत चिकन भी हम इसमें डालकर इसको मिक्स करेंगे। तो अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे ताकि चिकन का पानी छूट जाए और इसी में सूख जाए, ताकि नमक इसके अंदर तक चला जाए। मैंने इसे दो मिनट तक कवर कर दिया था। कवर हटाकर इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसी तरह चला चला कर हम इसकी अच्छी तरह से भुनाई करेंगे। तो इसको जितना ही हम भूनेंगे, जितना ही मिला मिला कर भूनेंगे, उतना ही ये टेस्टी बनेगा। तो इसमें अब हम डालते हैं एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च और धनिया पाउडर। इन सारी मसालों को हम इसके साथ मिक्स करेंगे और अच्छी तरह से चलाएंगे और भूनेंगे। इसमें पीसे हुए पेस्ट अब हम डालेंगे और इसे डालकर हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम में हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग सकता है, लेकिन इसे जितनी अच्छी तरह से हम मसाले के साथ भूनेंगे, चिकन का टेस्ट भी उतना ही अच्छा आएगा। तो इस तरह से हम भूनते जाएंगे इसको चला चला कर। अब आएगा इसमें अंडा, जो मुर्गे की शान को दोगुना कर देगा। तो एक अंडा तोड़कर हम इस टाइम इस पर डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, जैसे दही डालने के बाद हम मिक्स करते हैं। तो ये इस तरह से हम चला चला कर इसे बिल्कुल ऐसे मिक्स करेंगे जैसे इसका पता भी नहीं चलेगा और मुर्गे की शान में बढ़ोतरी हो जाएगी, जैसा कि थंबनेल में कहा गया है। तो ये इस तरह का आप ज़रूर बनाकर देखिए। चिकन में आप डालें अंडा तोड़कर और इसका टेस्ट देखिए। चिकन यूं ही बनाने का और अंडे डाल के बनाने का फ़र्क क्या है आपको पता चलेगा। मिलाने के बाद हम इसमें पानी थोड़ा सा डालेंगे और ऊपर से गरम मसाला डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे हम दो मिनट के लिए कवर कर देंगे ताकि गरम मसाला पूरे चिकन में अच्छी तरह से आ जाए, इसकी खुशबू आ जाए। तो दो मिनट के बाद ये देखिए इसका कलर कैसा दिख रहा है। तो इसे हम गैस को ऑफ़ करेंगे और हरा धनिया डालकर इसकी अब प्लेटिंग करेंगे। तो मेरे कहने पर एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिए और ट्राई करने के बाद अगर अच्छा लगे तो एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अपने घर परिवार के लोगों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें।